नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे से होंगे। और आज तो नवरात्रि का पहले दिन की शुरुआत हो गई है, तो आप सभी लोगों को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं। और माँ दुर्गा आप पर आशीर्वाद बनाए रखें, आप खूब सफलता प्राप्त करिए। और चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का, आज है आप हम लोगों का अभ्यास, हम लोग अभ्यास करेंगे उसका, किसका अभ्यास करेंगे? एक स्त्री का पत्र। ये लेसन हम लोग पढ़ चुके थे और पत्र विधा का यह लेसन था रविन्द्रनाथ टैगोर जी का। तो आज हम लोग क्या करेंगे, उसका अभ्यास करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इसका अभ्यास। बिंदु को लेकर मझली बहू के घर वाले क्यों चिंतित हो उठे? तो बताइए भाई, बिंदु को लेकर के क्यों चिंतित हो उठे थे? कि बिंदु धनवती और रूपवती नहीं थी, पहली चीज़ थी। वह मझली बहू की जेठानी की बहन थी तथा माँ के गुजरने पर वह घर आ गई थी, अतः मझली बहू के घर वाले चिंतित हो उठे थे। वह घर आ जाने के कारण क्या हो गए थे, मझली और मझली बहू के घर वाले चिंतित हो उठे थे। हम्म, तो मझली बहू के घर वाले से मतलब है, उसके ससुराल से मतलब है, ठीक है। तो मझली बहू के घर वाले यानी उसके ससुराल के लोग चिंतित हो उठे थे। बिंदु का विवाह तय करते समय क्या धोखा किया गया? तो बिंदु का विवाह तय करते समय यह धोखा किया गया कि लड़के वाले बिंदु को देखने तक नहीं आए थे। इसी प्रकार उससे यह छिपाया गया था कि उसका पति पागल व बेरहम है, ठीक है। बेरहम मतलब निर्दयी। चलिए नेक्स्ट, बिंदु को दोबारा बलात्, बलात् मतलब बलपूर्वक ससुराल भेजने का क्या परिणाम निकला? बिंदु को दोबारा बलात् ससुराल भेजने का परिणाम यह निकला कि उसने आग लगाकर आत्महत्या कर ली, कर ली। अब जब उसका पति पागल था और सब बेरहमी से उसको पीटते थे तो उसके पास कोई निष्कर्ष ही नहीं निकल था और न ही अब वो दोबारा यहाँ आ सकती थी, क्योंकि वो जान गई थी कि मझली बहू को भी जो है बहुत प्रताड़ना सहनी पड़ रही पड़ रही उसकी वजह से। इसीलिए उसने क्या किया, आत्म आत्महत्या कर ली, आग लगाकर आत्महत्या कर ली। लड़कियों के पास एक यही एक विकल्प जो है लास्ट बचता है, क्या एक यही एक विकल्प होना चाहिए, आत्महत्या। जैसे कि बिंद, जैसे कि मझली बहू ने निर्णय लिया, क्या बिंदु भी कुछ ऐसा निर्णय ले सकती थी या कुछ ऐसा स्टेप उठा सकती थी? यदि व्यक्ति अपने मन में ठान ले तो क्या नहीं कर सकता है। और ख़ास तौर से लड़कियां तो जो है ये एक आत्महत्या एक अंतिम निष्कर्ष नहीं होता है। हम्म, मझली बहू ने पत्र के अंत में क्या निश्चय व्यक्त किया?
तो मझली बहू ने पत्र के अंत में यह निश्चय व्यक्त किया कि अब मैं तुम्हारा, अब मैं तुम्हारे घर नहीं आऊँगी। देखो इसी क्वेश्चंस के बाद, इसी क्वेश्चन के बाद तुरंत एक ये वाला प्रश्न इनका जो उसका, जो उसका निचोड़ है उस प्रश्न को दोबारा ला दिया कि मझली बहू की अब बात आ गई कि मझली बहू के पद ने पत्र के अंत में क्या निश्चय किया, जो एक, जो एक हद तक बिंदु भी कर सकती है या कर सकती थी, कुछ और निर्णय ले सकती थी, सिवाय आत्महत्या को छोड़ करके कुछ और निर्णय लिया जा सकता था उसके, उसके लिए, उसके मतलब वो सोच सकती थी उसके दूसरे निर्णय के बारे में। हाँ, तो तो मझली बहू ने पत्र के अंत में क्या निश्चय किया कि मझली बहू ने पत्र के अंत में यह निश्चय किया, निश्चय व्यक्त किया कि अब मैं तुम्हारे घर नहीं आऊँगी, मैं तुम्हारी चौखट लांघ चुकी हूँ, मुझे अपने आप पर भरोसा है, मुझे क्या है, अपने आप पर भरोसा है। यही भरोसा बिंदु को भी होना चाहिए था। हम्म, मैं जी सकती हूँ और जीऊँगी, ये कॉन्फिडेंस भी बिंदु के अंदर होना चाहिए था, ये विश्वास या आत्मविश्वास भी बिंदु के अंदर होना चाहिए था। दो प्रकार की महिलाएं नज़र आईं, आईं कि नहीं? एक बिंदु जैसी महिला, एक कैसी महिला, बिंदु जैसी महिला, और, और एक कैसी महिला, मझली बहू जैसी महिला, जो एक स्टेप उठा सकी, निर्णय ले सकी, हिम्मत दिखा सकी, और एक महिला जो कुछ सोच ना सकी, जो सिर्फ प्रताड़ना का शिकार होकर के आत्महत्या की ओर कदम बढ़ाई। तो निर्णय, निर्णय हमारे हाथ में होता है। तो चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट है कथन के के भाव स्पष्ट कीजिए। कविताएं थी तो मामूली, लेकिन उसमें मेरी आवाज़ थी। मझली बहू द्वारा, देखिए इसका स्पष्टीकरण है। आप जो है इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये जो क ऐसे लिखा ना, क ऐसे लिख करके उसके बाद नीचे लिखिएगा इस कि भाव स्पष्टीकरण। क्या लिखेंगे? भाव स्पष्टीकरण, ठीक है, ऐसे लिख दीजिएगा। फिर उसके बाद, फिर उसके बाद इसका स्पष्टीकरण करिए। मझली बहू द्वारा लिखी गई कविताएं देखने में मामूली थीं, परंतु उसमें उसके दिल की बात कही गई थी, क्योंकि वह प्रतिबंधों के खिलाफ थी। इसी वजह से क्या वो, वो उसकी, इसीलिए वजह से वो कह रही वो मेरी आवाज़ थी, वो स्वतंत्र आवाज़ थी, मतलब उसमें किसी का प्रतिबंध नहीं था। हाँ, वो बल्कि वो प्रतिबंधों के खिलाफ थी वो आवाज़, इसी वजह से वो कह रही है कि वो मेरी आवाज़ थी। मझली बहू द्वारा लिखी गई कविताएं देखने में मालूम, मालूम, सॉरी, मामूली थी, देखने में मामूली थी, मतलब आम सी थी, परंतु उसमें उसके दिल की बात कही गई थी, क्योंकि वह प्रतिबंधों के खिलाफ थी। दूसरा क्या है, माँ बनने का दर्द मैंने उठाया पर माँ कहलाने का सुख ना पा सकी। बहुत ही साहित्यिक भाषा है, लेकिन बहुत ही अच्छी भाषा है। हाँ, साहित्यिक और अच्छी भाषा है। मझली बहू को लड़की पैदा तो हुई थी परंतु कुछ समय बाद मर गई थी, मतलब मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। ये मर गई थी वाला सेंटेंस हटा के आप क्या लिखेंगे? मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। ये मर गई अच्छा सेंटेंस नहीं लग रहा है, ठीक। क्या लिखेंगे? मृत्यु को प्राप्त हो गई थी या उसका। हम्म और निधन कहाँ इस्तेमाल करते हैं? निधन और मृत्यु दोनों का मतलब एक होता है, लेकिन कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं? निधन का इस्तेमाल तब करते हैं जब कोई फेमस व्यक्ति, जब कोई फेमस व्यक्ति गुजर जाए, जब कोई महान आत्मा गुजर जाए तो उसको बोलते हैं कि उसका निधन हो गया। और आम व्यक्ति के लिए बोलते हैं मृत्यु, ठीक। चलिए, तो मझली बहू तीर्थ करने के बहाने, या फिर उसके बाद क्या है, हाँ ग है कि मैं तुम्हारी चौखट, क्या है, मैं तुम्हारी चौखट चौखट लांग चुकी हूँ। क्या कहती है? मैं तुम्हारी चौखट लांग चुकी हूँ। तो इसका क्या हो जाएगा? मझली बहू तीर्थ करने के बहाने से अपने पति का घर छोड़ चुकी है। हाँ, अपनी तीर्थ करने के बहाने से क्या अपने पति का घर छोड़ चुकी है। तीर्थ करने गई थी तो अपने पति का घर छोड़ी, तो वही कह रही कि मैं तुम्हारी चौखट लांग चुकी हूँ। इस तरह की भाषाओं का अक्सर इसमें प्रयोग होता है। ठीक। अब देखिए ये आपका क्या है, घ। घ है मुझे अपने आप पर भरोसा है। क्या है? मुझे अपने आप पर भरोसा है, मैं जी सकती हूँ, जीऊँगी। अब घ का तो इस पे दिया नहीं हुआ है, घ का आप लिख लीजिए। घ का क्या लिख लेंगे आप? भाव स्पष्टीकरण कर लिखिएगा, फिर उसके बाद फिर लिखिएगा कि मुझे अपने आप पर भरोसा है, यानी कि वो कि मझली बहू को अपने ऊपर विश्वास है। क्या लिखेंगे कि मझली बहू को, या आप जैसे मैं बोल के लिख रही हूँ, बोल रही हूँ वैसे आप लिख लीजिए कि मझली बहू को अपने ऊपर विश्वास है कि वह जी सकती है और आत्मनिर्भर होकर के जी सकती है, आत्मनिर्भर होकर के जी सकती है। यही इसका भाव स्पष्टीकरण है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है भाषा की बात। भाषा की बात में क्या है कि दिए गए मुहावरों के अर्थ बताते हुए वाक्य का प्रयोग कीजिए। चैन की सांस लेना, चैन की सांस लेना मतलब चिंता मुक्त हो जाना। लड़के को रोजगार मिल गया, तो ये तो भाई किताबी भाषा है कि लड़के को रोजगार मिल गया, अब मैंने चैन की सांस ली। यहाँ पे क्या करेंगे आप, आप अपना अपने वाक्य में प्रयोग करिए। इसका अर्थ पता चल गया तो आप अपने वाक्य में इसको प्रयोग करिए।
ख है फूटी आंखों न सुहाना, यानी कि बिल्कुल भी अच्छा न लगना। सौतेली माँ का व्यवहार मुझे फूटी आंखों नहीं सुहाता था। ये किताबी लैंग्वेज है और आप क्या करेंगे, ये उसकी अपनी अपना वाक्य प्रयोग है, आप जो है अपने वाक्य में प्रयोग करिएगा। सीने पर सांप लौटना मतलब बहुत ईर्ष्यालु होना, बहुत ईर्ष्या करके गुस्सा करना, जलन करना या फिर उससे डर जाना। तो क्या हो, इसका क्या अर्थ है? बहुत जलन होना यानी ईर्ष्या होना। मैंने सुंदर मेरे सुंदर बालों को देखकर उसके सीने पर सांप लौट गया। ठीक है, तो आप अपने वाक्यों में प्रयोग करिएगा और जब आप अपने वाक्यों में प्रयोग करेंगे ना तो आपको क्या होगा कि आपको वो चीज़ें समझ में आ जाएगी और हमेशा आपके दिमाग में फिट बैठ जाएगी। उसका अर्थ, दूर शब्द का अर्थ क्या होता है? जो निकट ना हो, सही बात है ना। परंतु इसी इसी दूर शब्द के पहले सु उपसर्ग जुड़कर सु उपसर्ग जुड़ा कर क्या शब्द बनता है? जुड़ा कर मतलब जोड़ कर क्या शब्द बनता है? सुदूर, जिसका अर्थ होता है बहुत दूर, ठीक। और इसी प्रकार सु उपसर्ग जोड़कर चार अन्य शब्द बनाइए, क्या हो गया है इसका? सुगम, सुगम, सुगम मतलब शीघ्र, गम मतलब जाना, सुगम मतलब होता है कि आसान होना, ठीक। सुगम मतलब आसान, आसान। और सुशील मतलब अच्छा व्यवहार वाला, ठीक। सु मतलब अच्छा होता है ना, सुशील मीन्स अच्छा व्यवहार वाला। सुपुत्र अच्छा पुत्र, सुकर्म अच्छा कर्म, ठीक। तो आज फिर ये देखिए क्या है, आज पंद्रह साल हुए हमारे ब्याह को, आज पंद्रह साल हुए हमारे ब्याह को, मुझे बारहवां साल, मुझे क्या हो गया है, बारहवां साल लगा था। ऊपर के वाक्यों में आए पंद्रह और बारहवां शब्द देखिए भाई, देख लीजिए, दोनों शब्द आ, साल की विशेषता बता रहे हैं, बता रहे हैं ना। ये क्या है? साल की विशेषता है। साल की विशेषता क्या है? पंद्रह है, बारहवां है। दोनों शब्द संख्यावाची विशेषण हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं हिंदी में कि विशेषण, विशेषण से बहुत सारे शब्द आते हैं। एक गण गणना बोधक है और दूसरा क्या है? क्रम बोधक है। दो अन्य संख्यावाची विशेषण शब्द लिखकर उनका अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो अभी इसको कर लीजिए, उसके बाद हम लोग समझते हैं कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं और संख्यावाची विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहले देख लीजिए इसको, इसमें लिखा क्या हुआ है, गणनाबोधक, संख्यावाची विशेषण। यहाँ पे गणनाबोधक और क्रमबोधक दो संख्यावाची विशेषण बताया है, जबकि संख्यावाची विशेषण के पांच प्रकार होते हैं। और विशेष रूप से आपके विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के।
तो देख लीजिए, पहले इसको देख लीजिए, गणना बोधक पाँच या पचास आ जाए तो वो क्या होती है? गणना। एक दो तीन चार पाँच, ये क्या है? गणना बोधक है। मुझे आगरा गए पाँच साल हो गए, तो पाँच आ गया ना, तो ये क्या है? गणना बोधक विशेषण है साल का। कांग्रेस ने दस देश, कांग्रेस ने देश पर पचास साल तक शासन किया, तो यहाँ पे पचास क्या है? गणना बोधक है, गणना बोधक विशेषण है। तो और देखिए क्रम बोधक क्या होता है? पांचवा, आठवां, पह और दूस, दूसरा, चौथा, ये जो क्या है? गणना बोध, क्रम बोधक विशेषण है, ठीक है। मुझे आगरा में रहते हुए पांचवा साल लगा है। हम्म, कांग्रेस देश, कांग्रेस का देश पर शासन करते हुए पचासवां साल है। तो ये पचासवां जब लास्ट में वा आ जाए तो क्या हो जाएगा? वो क्रमबोधक संख्यावाची विशेषण हो जाएगा। और जब एक दो तीन चार ऐसे गिनती होगी तो वो क्या हो जाएगा? गणना बोधक विशेषण हो जाएगा। अब यहाँ पे कोई पेज खाली नहीं है, आ, यहाँ देख लेते हैं, हाँ यहाँ देख लीजिए। हम्म, देखिए विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण आपके जो होते हैं चार प्रकार के। कितने प्रकार के? चार प्रकार के विशेषण होते हैं। और इससे अक्सर प्रश्न पूछा जाता है कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं। विशेषण चार प्रकार के हो गए। कौन-कौन से विशेषण हो गए, ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से विशे-, विशेषण के प्रकार को छाटिए। तो आपका पहला विशेषण है गुणवाचक, ठीक है। दूसरा विशेषण है परिमाणवाचक। फिर तीसरा विशेषण होता है सार्वनामिक विशेषण। इससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं सार्वनामिक विशेषण से। फिर चौथा हो गया आपका संख्यावाचक विशेषण। तो विशेषण कितने प्रकार के हो गए? चार प्रकार के, गुणवाचक, परिमाणवाचक, सार्वनामिक विशेषण और संख्यावाचक विशेषण। आपसे कोर्स में इस टाइम पूछा जा रहा है संख्यावाची विशेषण के बारे में, ठीक है। किसके बारे में? संख्यावाची विशेषण के बारे में पूछा जा रहा है। अब संख्यावाची विशेषण जो है वो कितने प्रकार के होते हैं? संख्यावाची विशेषण इस छह प्रकार के हो जाते हैं बच्चों। ये दो तो आपको बता दिया, कौन कौन से बता दिया? आपको बता दिया गणनावाचक और क्रमवाचक। तो हो गया आपके, एक तो गणनावाचक विशेषण हो गया, दूसरा क्रमवाचक विशेषण हो गया, तीसरा विशेषण हो गया आपका आवृत्ति। एक एक दो दो ऐसे बोलते हैं ना, तो होता है आवृत्तिवाचक विशेषण। और कौन सा विशेषण होता है? समुदायवाचक विशेषण होता है। कौन सा विशेषण होता है? समुदायवाचक। और कौन सा विशेषण होता है? प्रत्येक बोधक विशेषण होता है। कैसा होता है? इधर कर ले, हाँ यहाँ ही कर लेते हैं, प्रत्येक बोधक, ठीक है। कौन सा हो गया? प्रत्येक।
तो एक प्रत्येक हो गया, एक समुदाय हो गया। समुदाय का मतलब होता है जैसे दोनों के घर आग लगी तो दोनों क्या है, समुदाय हो गया। एक दो, दोनों, तीनों, चारों, ये क्या है, समुदाय को द्योतित कर रहा है, तो क्या हो गया, समुदाय, समूह को द्योतित कर रहा है ना, तो वो हो गया समुदायवाचक संख्या विशेषण। और फिर उसके बाद ये प्रत्येक बोधक विशेषण क्या है, ये प्र है, प्र हमने लिखा है, इसका मतलब प्रत्येक से है, आप लोग लिख लीजिएगा। प्रत्येक बोधक विशेषण है, उसका मतलब होता है हर एक, एक एक, प्रत्येक, ये होता है प्रत्येक बोधक विशेषण। हाँ, और गणनावाचक विशेषण आप लोग जान ही रहे हैं, गणना बताए दिए, एक दो तीन चार जब आए तो वो गणनावाचक विशेषण हो गया। क्रम किसे कहेंगे, जब वाह वाह लग जाएगा तो वो क्रमवाचक विशेषण हो गया। आवृत्ति बोधक किसे कहते हैं, आवृत्ति बोधक उसे कहते हैं जब हम एक चीज़ को दो बार लिखते हैं, ठीक है। आवृत्ति बोधक किसे कहेंगे, जब हम एक, जैसे कि उसकी बार बार जो आवृत्ति हो उसे हम कहते हैं। हम्म, जैसे कि दूना, तिगुना, चार गुना, दोबारा, ऐसा दूना, तिगुना, चौगुना, इसे हम क्या कहेंगे, आवृत्ति बोधक कहेंगे। दूना, चौगुना, चार गुना, ये आवृत्ति बोधक है, ये हमेशा याद रखिएगा। और एक एक प्रत्येक, ये हो गया आपका प्रत्येक बोधक, ठीक। तो आपको ये दो जो है विशेषण संख्यावाचक के पता चल गए हैं और ये संख्या के विशेषण के प्रकार आप याद रखिएगा, इससे प्रश्न अक्सर बनते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो है, ये आपका चैप्टर फिनिश होता है यहीं पर। एक स्त्री का पत्र। ये क्लास आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए और अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस क्लास का लाभ उठा सकें। और अभी तक दोस्तों आपने, बच्चों आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। और बेल आइकन भी दबाना ज़रूर ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि जो है जब आप बेल आइकन दबाएंगे तभी आपको नोटिफिकेशंस मिल पाएगी। तो चलिए ये क्लास आप यहीं पे फिनिश करते हैं। क्लास फिनिश हो चुकी है, अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में और नेक्स्ट चैप्टर के साथ में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।